एक तरफ भारती बैंक नीरब मोदी के दिये गए आर्थिक घाओं से जंग लड़ रहे हैं वही दूसी तरफ सपा बसपा निताओं को रामायन के पातों से जोड़ने वाले यूपी सरकार के विवादे केड़नेट मंतरे नंद गोपाल नंदी नीरब मोदी की रापर चल पने हैं यानि कि बैंको को करूडो का चूना लगाओ और बनो अरपते कैसे एक लोट्री स्टॉल लगाने वाला बना केड़नेट मंतरे आप भी देखे हमारी से रिपोर्ट में ये हैं योगी सरकार के मंतरे नंद गोपाल नंदी करूडो रुपए बैंको के डगार ने का आरोप है लेकिन वो कह रहे हैं कि उन्हें जान बूच कर फसाया जा रहा है वो हर जाच के लिए तैयार है लेकिन आरोपे की फर्जिवाड़े तरीके से और अपना रसुक दिखा कर करूडो रुपए बैंक से उधार लिये हैं लेकिन चुकाने में पसी में चूट रहे है सालों से बकाया है तब भी पैसे नहीं लटा रहे है विरोधियों को कोसने वाले विरोधियों को रामायन कथा सुनाने वाले मंत्री जब खुद जार में फसें तो सुर्व बदर हुड़े है कुछ दिन पहले ही समाजवादी पार्टी के संरक्षिक उलायन सिंधियादव को राउन कहने वाले बसबा सुप्रेमो मायावति को सपनका कहने वाले और सपाधेश अखिलेश यादव को मेगनाब कहने वाले योगी सिरकार के पर जबान केमिनिट मंत्री नंद गोपाल गुपता नंदी देश के बैंकों को लूट कर विदेश फरार होने वाले नीरव मोदी के रहा पर है नंद गोपाल गुपता नंदी ने कागजों पर कंपनी बनाकर इलहबाद के मानसरोवर इलाके में स्थेट जमो कुश्मीर बैंक से नंदी राम इंडुस्ट्री, नंदी एगरो प्रोडक्स और जहानी सेल्स के नाम पर 65 करोड का लोन लिया और उसे कभी चुकाया नहीं मंत्री नंदी ने बैंक ओ बड़ोदा से अन्पूना ट्रेडर्स के नाम से 5 करोड का लोन लिया और उसे भी अदा नहीं किया जमो कुश्मीर बैंक और बैंक आफ बड़ोदा मंतरी नंदी के इलहवास थित आवास के पास नहीं है मंतरी नंदी ने करेली के यूनियन बैंक आफ इंडिया से 15 करोड का लोन लिया था लेकिन चुकाने की बारी आई तो आनाकानी करने लगे इस मुद्धे को लेकर यूनियन बैंक आफ इंडिया के बैंक करमचारियों ने नंदी के खिराब विरोध परदाशन भी किया था कैबिनिट मंतरी नंद कोपाल गुपता नंदी बैंकों को चूना लगा रही है अखवार में खवरे चप रही हैं केंडर की मोधी सरकार और यूपी की यूगी सरकार इस पर चुपपी साथ हुए है बैंक अधिकारी दमी जबान में नंदी के फ्रॉड की कहानी को सिर्कार करते हैं लेकिं कैमेरे के सामने बैयान देनी की हमत नहीं जुटा पार ही है क्योंकि ये तिनों बैंक केविलिट मंद्री नंदी की विधान सवा सीट सीटी सौर्थ में आते हैं नंदी के खिलाब कारवाई नहीं हो रही है सरकार ने चुपते साथ रखी है